Hello everyone, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आपको एक Rumal में Embroidery करना बताऊंगी, ठीक है। तो ये एक वाइट वाइट रंग का Rumal है। आपको जितना साइज का Rumal चाहिए उस अकॉर्डिंग आप ले लीजिए और आपको जो भी डिज़ाइन बनाना है उस डिज़ाइन को सबसे पहले पेंसिल से कपड़े पर ड्रॉ कर लीजिए। तो यहाँ पर मैं एक डिज़ाइन बनाऊँगी और एक नेम भी लिखूँगी, ठीक है। तो वो डिज़ाइन मैं यहाँ पर ड्रॉ करके रखी हूँ और कुछ इस तरह के धागे की ज़रूरत पड़ेगी हमें। और सबसे पहले हम नीडल में थ्रेड को फोर लेयर में डालकर गांठ लगा लेंगे। उसके बाद हम इस तरह से थ्रेड को नीचे से निकालेंगे। हम लेज़ी डेज़ी, आज मैं आपको Lasy-Daisy Stitch बताऊंगी। तो इस तरह से Lasy-Daisy Stitch हम बनाएंगे। पहले हम नीचे से नीडल को निकालेंगे, उसके बाद हम इस तरह से जहाँ से नीडल निकालें वहीं पे फंसा कर आगे की तरफ निकालेंगे। उसके बाद उसमें हम धागे को फंसा देंगे और इस तरह से नीडल को निकाल लेंगे। निकालने के बाद फिर हम वहीं पर नीचे ले जाकर नीचे से डालकर हम फिर वही प्रोसेस बार बार करेंगे। इस तरह से हमारा ये डिज़ाइन पूरे में आप बना लीजिए। इस तरह से एक फ्लावर का डिज़ाइन बन जाएगा। इसे हम, इस डिज़ाइन को हम Lasy-Daisy डिज़ाइन बोलते हैं। मैं जो थ्रेड का यूज़ कर रही हूँ वो थ्रेड है रेशमी धागा। आप चाहे तो कॉटन थ्रेड से भी बना सकते हैं, लेकिन रेशमी धागा जो होता है उसमें थोड़ा शाइनिंग होता है तो देखने में अच्छा लगता है। इस तरह से आप पूरे में फूल बना लीजिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe कर लीजिए, लाइक एंड शेयर करिए और बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिए, जिससे कि ऑल अपडेट आपको टाइम से मिलती जाए। इस तरह से हम पूरा फ्लावर कंप्लीट कर लेंगे। अब मैं आपको फ्लावर का जो ये जो लंबी वाली लाइन है अब मैं इसे बनाना बताऊंगी। तो इसे मैं चेन stitch से बनाऊंगी। चेन Basic Embroidery अगर आपको सीखना है तो मैं एक वीडियो इससे पहले ला चुकी हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से जाकर दे सकते हैं। उसमें मैं एट टाइप की Embroidery Stitch बताई हूँ और आगे भी मैं बहुत सारी Embroidery आपको बताऊँगी। तो प्लीज़ मेरे चैनल से बने रहिए, आपको हर रोज़ कुछ नया सीखने को मिलेगा। अब हम इस तरह से लीफ बनाएंगे। तो लीफ हम सैटिन stitch, इसे हम पूरा लीफ को हम एक भर भरा हुआ डिज़ाइन से कंप्लीट करेंगे। तो इस हम stitch को हम सैटिन stitch बोलते हैं, ठीक है, क्योंकि इसे हम पूरा कवर करते हैं धागे से। तो इस तरह से जिस तरह से लीफ का डिज़ाइन है उसी तरह से हम बस लीफ को भरते जाएंगे।
लीफ के लिए आप ग्रीन कलर का यूज़ करिएगा और फ्लावर के लिए आप रेड, येलो, पिंक इस तरह का कलर यूज़ कर सकते हैं। लेकिन जब भी हम लीफ बनाते हैं और उसका जो लाइन लंबी वाली फ्लावर का बनाते हैं उसके लिए हम ग्रीन कलर का यूज़ करते हैं। इस तरह से हम पूरे लीफ में यही यही डिज़ाइन को भर देंगे। अब मैं दूसरा लाइन कंप्लीट करने के लिए क्या करूँगी, बैक बैक स्टिच का यूज़ करूँगी। तो बैक स्टिच हम बनाने के लिए इस तरह से निडल को आगे की तरफ ले जाएंगे और पीछे से निकालेंगे, फिर आगे पीछे से ले जाकर आगे की तरफ निकालेंगे। इस तरह से बैक स्टिच कंप्लीट करने के बाद अब हम फिर उसी तरह लीफ को भरेंगे सैटन स्टिच से। इस तरह से हमारा फ्लावर बनकर कंप्लीट हो गया। अब आपको नाम लिखना है तो नाम के लिए आप कोई भी स्टिच का यूज़ कर सकते हैं। बैक स्टिच, चेन स्टिच का यूज़ करके आप नाम को बना, नेम को भर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप एक Rumal रेडी कर सकते हैं। Thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।